व्रत के लिए कुछ आसान और स्वादिष्ट नाश्ता बनाना हो तो इस रेसिपी को ज़रूर देखिए। Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं sabudana से एक ऐसी रेसिपी जो कि बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाएगी और ये जो रेसिपी है वो आपको एनर्जी तो देगी ही, आपका पेट भी बिल्कुल अच्छी तरह से भरेगी। फ्रेंड्स, इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है आधा कप sabudana. मोटा, बारीक या तो फिर मीडियम साइज़ का कोई भी साबूदाने का यूज़ आप इसमें कर सकते हैं। तो इसे हमें दो मिनट के लिए रोस्ट करना है। रोस्ट करने से साबूदाने में जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ हमारा जो sabudana है वो अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं, इसे ठंडा कर लेते हैं, उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। फ्रेंड्स, इसका जो पाउडर हमें बना के तैयार करना है ना, वो बिल्कुल फाइन सा बना के तैयार करना है। देख सकते हैं बिल्कुल फाइन पाउडर हमने बना के तैयार किया है। ये देखिए, अब हम इसे छान लेते हैं। छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर इसमें थोड़े-थोड़े मोटे-मोटे जो पार्टिकल्स रह जाते हैं ना, उससे जो पराठे वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हम इस तरह से इसे छान लेते हैं। और अब हमने यहाँ पे लिया है ये पतला वाला ग्रेटर। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे पतले वाले ग्रेटर का ही यूज़ करना है, मोटा वाला ग्रेटर का यूज़ नहीं करेंगे और ना ही हम आलू को हाथ से मैश करके डालेंगे। इस तरह पतले वाले ग्रेटर से ही मैश करेंगे, इस तरह से ग्रेट करेंगे ताकि ये जो आलू है बिल्कुल अच्छी तरह से मैश हो। तो यहाँ मैंने बॉयल आलू लिया है, एक बॉयल आलू है जिसे हम अच्छी तरह से यहाँ पे ग्रेट कर रहे हैं। व्रत में सेंधा नमक खाया जाता है तो यहाँ स्वाद अनुसार सेंधा नमक डाल लें। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दही, कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल लिया है। अब हम इसमें डाल लेते हैं वन फोर्थ टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच जिंजर चिल्ली पेस्ट डाल लेते हैं। ये जिन अदरक और हरी मिर्च को हमने कूट करके इसमें यूज़ कर लिया है। इससे इस रेसिपी का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें डाल लिया है जीरा। अब हम इसमें डाल लेते हैं दो चम्मच मूंगफली का पाउडर। फ्रेंड्स, मूंगफली को अच्छी तरह से रोस्ट कर लें, उसका छिलका निकाल लें और उसे अच्छी तरह से आप ग्राइंड कर लें तो इसका पाउडर बनके तैयार हो जाता है। इस पाउडर से इस नाश्ते का जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। अब हम इसे अच्छी तरह से मसलते हुए मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ अभी हमने पानी का यूज़ नहीं किया है, आलू में अपना ही काफ़ी मॉइस्चर होता है। तो पहले हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, उसके बाद जिस हिसाब से ज़रूरत पड़ेगा हम इसमें पानी डालेंगे।
तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हम इसमें थोड़ा पानी डाल रहे हैं तो इसमें करीब तीन चार चम्मच के करीब पानी इसमें लग जाता है। तो इस तरह से अच्छी तरह से मसलते हुए हमने इसका डो तैयार किया है और पाँच मिनट के लिए इसे हमने रेस्ट पे रखा था। अब हम इसमें से लोई तोड़ लेते हैं। इसे बेलने के लिए व्रत का कोई भी आटा आप यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से हल्के हाथों से आप इसे बेल लें तो ये हल्का सा मोटा ही रहेगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये साइड साइड में टूट रहा है, पर इसका भी सॉल्यूशन हम कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरह से बेल के तैयार कर लिया है। अब आपके घर में कोई भी कटोरी या तो फिर किसी भी ढक्कन का आप यूज़ करके इसे इस तरह से काट सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से आप इसे काट लेंगे तो बिल्कुल ये गोल शेप में बनके तैयार हो जाता है। अब इसका जो एक्स्ट्रा आटा है उसे हम साइड में रख लेते हैं। तो इसे हमने डो पे मिक्स कर दिया है और अब हम इसे पका लेते हैं। चलिए, ये हमारे गर्मा गर्म पराठे जो है वो तैयार हो रहे हैं। इसमें हमने घी लगा लिया है, तो दोनों तरफ अच्छी तरह से हमने घी लगा लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही फुला फुला सा ये गर्मा गर्म व्रत वाला पराठा तैयार हो रहा है। sabudana और आलू से हमने कितना स्वादिष्ट बिल्कुल फुला फुला गर्मा गर्म पराठा बना करके तैयार किया है। और ये जो पराठा होता है ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है फ्रेंड्स, खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। इसे खाने के लिए आप आलू की सब्ज़ी का यूज़ कर सकते हैं, हरी चटनी का यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर दही के साथ भी इसे खा सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही डिलीशियस सा हमारा पराठा तैयार हुआ है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे जब हम मोड़ भी रहे हैं तो देख सकते हैं बिल्कुल भी टूटता नहीं है, बहुत ही सॉफ्ट सा है ये। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो इस व्रत में इस साबूदाने के पराठे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आज हम बनाने वाले हैं आलू साबूदाने की फिंगर्स। ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और इसे आप व्रत में बना करके खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने यहाँ पे आधा कप sabudana ले लिया था। इसे मैंने दो बार पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसे मैंने पाँच से छः घंटे के लिए सोक कर लिया था। तो ये आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से फूल चुकी है और ये बिल्कुल अच्छी तरह से ये मैश हो रहा है, यानी हमारा sabudana अच्छी तरह से भींग चुका है। अब हम इसमें दो बॉईल किए हुए आलू डाल लेते हैं। आलू को हमने ग्रेट करके डाला है। एक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल लेते हैं, आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, वन फोर टीस्पून हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर डाल लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। व्रत के लिए अगर आप बना रहे हैं तो इसमें आप सेंधा नमक का यूज़ करें और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
तो इसमें हमने व्रत का नमक यूज़ किया है, इसलिए आप इसे व्रत में खा सकते हैं। और इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं उसे हम व्रत में भी खाते हैं। तो हाथ को हमने हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लिया है और थोड़ा सा स्टफिंग ले करके हम इसे अच्छे से शेप दे लेते हैं। तो इसे हमने रोल का शेप बना लिया है। आप चाहे तो राउंड शेप में इसे बना सकते हैं, बिल्कुल बॉल की तरह। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, ये आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से हम बाकी के भी जो भी स्नैक्स हैं उसे बना करके तैयार कर लेते हैं। और इसे फ्राई करने के लिए हमने ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। गर्म ऑयल में हम इन फिंगर्स को डाल लेते हैं। तो एक बार में जितने स्नैक्स आएंगे उतने ही हम इसमें डालेंगे, बहुत ज़्यादा इसमें ना डालें। और जब ये एक तरफ से पक जाता है तो अब हम इसे पलट लेते हैं। तो बीच-बीच में एक से दो बार इसे पलटते हुए अच्छी तरह से इसे फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये आलू sabudana के फिंगर्स की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.